So hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों अगर आप एक airtel का सिम कार्ड यूज करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक बार लाइव प्रूफ Speed Test करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो मेरा डेटा है वो भी airtel का सिम कार्ड से ऑन है। एंड यहाँ पर दोस्तों मैं Speed Test का एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। एंड यहाँ पर मैं गो के बटन पर क्लिक कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे जो मेरी पिंग आ रही है ट्वेंटी सेवन एम एस की। एंड दोस्तों जो मेरी डाउनलोड स्पीड आप देख सकते हैं सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फाइव, दोस्तों सिक्सटी, जो कि काफ़ी अच्छी डाउनलोड स्पीड आ रही है। तो आपको भी ये वाली डाउनलोड स्पीड कैसे आ सकती है आपके फ़ोन में, तो उसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों वीडियो को ज़रा से भी स्किप मत करिएगा। तो दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले चले जाना होगा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile data का जो ऑप्शन दिखेगा वहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद से आपका सिम कार्ड जो भी स्लॉट में होगा उसको सिलेक्ट कर लेना है। देन नीचे आएंगे तो वहाँ पर आपको एक एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन दिखाई देगा, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद से दोस्तों अभी यहाँ से आपको वीडियो को एकदम ध्यान से देखना है, क्योंकि मैं जो भी डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ सभी डिटेल्स को same to same fill up करना है, तभी आपके फ़ोन में इंटरनेट स्पीड इंक्रीज हो पाएगा। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर प्लस वाले बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का एक फॉर्म भरने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले नेम में टाइप कर लेना है airtel. उसके बाद से आपको लिखना है नॉक्स। दोस्तों यहाँ पे नॉक्स का एन कैपिटल लेटर में होना चाहिए। उसके बाद से आपको लिखना है four G plus slash five G. यहाँ पर आप देखेंगे फोर जी प्लस का जी कैपिटल लेटर में होगा एंड फाइव जी का भी जी कैपिटल लेटर्स में होगा। उसके बाद से दोस्तों ए पी एन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो वहाँ पर आपको लिखना है स्पीड बूस्ट डॉट मैक्सिमम। दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे स्पीड बूस्ट का S capital and B capital होना चाहिए। उसके बाद से मैक्सिमम का एम कैपिटल होना चाहिए। उसके बाद से दोस्तों प्रॉक्सी को नॉट सेट, पोर्ट में आपको टाइप कर लेना है एट जीरो एट जीरो। देन नीचे आएंगे दोस्तों यूजर नेम में, यूजर नेम में आपको यहाँ पर टाइप करना है airtel. उसके बाद से आपको स्पेस लगाना है, स्पेस लगा के आपको लिखना है T C P slash I P. दोस्तों T C P and slash I P आपका कैपिटल लेटर में होना चाहिए। उसके बाद से पासवर्ड को नॉट सेट, सर्वर में आपको टाइप कर लेना है W W W dot Google dot com. Then नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एम एम एस सी को not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी नॉट सेट। दोस्तों M C C and M N C आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेट होगा तो वही रहने दे। ऑथेंटिकेशन टाइप में यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है पी ए पी और C H A P. Then दोस्तों उसके बाद से आपको ए पी एन टाइप का एक ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट लगाना है एंड कॉमा लगा के S U P L, then comma लगा के नेट एंड कॉमा लगा के एक्स सी ए पी के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पर ए पी एन प्रोटोकॉल का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से दोस्तों अगर आपका यहाँ पे बियरर अनस्पेसिफाइड है तो उसे अनटिक करके आपके फ़ोन में जितने भी बियरर दिख रहे होंगे सभी बियरर को सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में सभी बियरर का ऑप्शन नहीं आता है तो वहाँ पर आपको सिर्फ एल टी ई को ही सिलेक्ट करना है।
उसके बाद से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एमवीएनओ टाइप का जो ऑप्शन दिखेगा इसको आपको नॉन पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद से इस एपीएन को सेव कर लेना है। दोस्तों एपीएन सेव करने के बाद इस पर एक बार आप जैसे क्लिक करेंगे आपके फ़ोन में ये वाला एपीएन सेटिंग एक्टिवेट हो जाएगा। तो एपीएन सेटिंग एक्टिवेट होने के बाद आप एक बार अपने फ़ोन को रिस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।